असलाम उलेकुम दी फूड स्टूडियो में खुशाम दीद अल्ला ताला आपके रिस्क और मालो जान में वुस्सत अता फर्माए आज दी फूड स्टूडियो में हम होट एंस और सूप तैयार कर रहे हैं सूप बन्यादी तोर पर सद्धियों में इस्तमाल किया जाता है होट एंस और सूप में चिकन और सबजियां इस्तमाल की जाती है इसका जायका बहुत शानदार होता है हॉट एंस और सूप में सबसे पहले हम यखनी की तैयारी शुरू करते हैं सबसे पहले यखनी बनाने के लिए एक बरतन में ठाई लीटर पानी डालेंगे यहां यखनी के लिए हमने 400 गिराम देशी चिकन का इस्तमाल किया है इसके इलावा दो चिकन क्यूब्स पन टेविल स्पोन पिंक सॉल्ट एक दर्म्यानी प्यास छे से साथ लहसन के जवे एक दर्म्यानी गाजर कटी हुई पानी के बॉइल होने के बाद धीमी आज पर ढग दें और एक घंटे के लिए पकाएं जब तक यखनी तयार हो रही है आईए हम सूप की तयारी शुरू करते हैं सबसे पहले एक गहरे बरतन में तीन टेबल स्पून ओईल लें और इसमें पांच से छे चॉप्ट किये हुए लहसन के जवे लेकर उसे दो से तीन मिनट तक फ्राई करें अब इसमें 350 गिराम फिंकर कट या लंबाई में कटी हुई चिकन शामिल करेंगे और इसे दो से तीन मिनट तक पकाएंगे 100 गिराम लंबाई में कटी हुई गजर डाल कर थोड़ी देर तक पकाएं इसके बाद 100 गिराम लंबाई में कटी हुई शिम्ला मिर्च और 100 गिराम ही कटी हुई बन गुवी शामिल करकर 3-4 मिनट तक पकाएं यखनी अब तयार हो चुकी है इसमें से सबजियां और चिकन निकाल लें यखनी से निकले हुए चिकन को आप कहीं और इस्तमाल कर सकते हैं इस यखनी को सबजियों में शामिल कर दें अब हम इसमें सूप के मजीद अज़ा शामिल करेंगे सबसे पहले पिंक सॉल्ड वन टी स्पून या आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी इस्तमाल कर सकते हैं 3 टेबल स्पून चिली सॉस 2 टेबल स्पून सोया सॉस सिरका 3 टेबल स्पून 1 टेबल स्पून चाइनीज पावडर सॉल्ट हाफ टेबल स्पून काले मिर्च कुटी हुई हाफ टेबल स्पून सफेज मिर्च कुटी हुई वन टेविल स्पून चीनी अब सूप को दर्मियानी आज पर दो से तीन मिनट तक पकाएंगे अधर कप कटी हुई हरी प्यास शामिल करेंगे चार से पांच चमचे कॉन फ्लॉर में थोड़ा पानी डाल कर अच्छी तरह मिक्स कर लें और इसे आहिस्ता आहिस्ता सूप में शामिल करें जब सूप गाड़ा हो जाए तो दो अंडो की सफेती को फेट कर इसे भी आहिस्ता आहिस्ता सूप में शामिल कर लें और थोड़ी देर तक पकने के लिए छोड़ दें होट एंड सॉर सूप सर्विंग के लिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें लाइक करें और बैल आइकन पर क्लिक करें ताके हमारी कोई भी वीडियो मिस ना हो आपके हर खाने का साथी आपके हर खाने का साथी आपके हर आपके हर वीडियों करें आपके हर एंड स्थाने का साथी झाल झाल